Hello students, इस वीडियो के अंदर हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे Chapter 2 का। सो चलिए स्टार्ट करते हैं Kingdom Monera से। सो ये बेसिकली Kingdom Monera जो है हमारा फर्स्ट किंगडम है, फाइव kingdom classification जो दिया था विटेकर ने उसका। सो इस Kingdom Monera के under basically all the types of bacteria include होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं four types of bacteria examples are given, just like cocci, Bacillus, Spirilla, Vibrio. So cocci होते हैं basically they are circular in nature, Bacillus होते हैं ये रॉड शेप्ड होते हैं, और ये स्पिरिलिया है ये बेसिकली स्पायरल इन शेप्ड होते हैं, and the last one is Vibrio, ये कॉमा शेप्ड होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर उनका शेप भी कॉमा टाइप है, that's why we called comma shaped bacteria. Okay, चलिए आगे हम पढ़ें, उससे पहले आप ये ज़रा थोड़ा इन्फॉर्मेशन दी गई है मोनेरा के बारे में, वो भी देख लीजिए। Bacteria are sole members of the kingdom Monera. So they are most abundant microorganisms. Bacteria occur almost everywhere. तो आपको पता ही है बैक्टीरिया बेसिकली सारी हमारी जितनी भी सराउंडिंग है उसमें कहीं पर भी पाए जा सकते हैं। अगर एग्जांपल ले लीजिए, अगर हैंडफुल ऑफ सॉइल ही लिया जाए उसके अंदर भी हंड्रेड्स ऑफ बैक्टीरिया प्रेजेंट है। Okay, they also live in extreme habitats such as hot springs, deserts and snow and deep oceans where very few life forms can survive. Means as compare हम करें अदर लाइफ फॉर्म्स का, bacteria are more stronger than other life forms. ये बेसिकली हॉट स्प्रिंग्स में भी रह सकते हैं। जस्ट लाइक एग्जांपल ले लें हम थर्मस एक्वेटिकस, ये हॉट, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया, ये एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है। ये मतलब कि ये बैक्टीरिया क्या करता है, ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर टॉलरेट भी कर लेता है, मतलब बहुत ज़्यादा हॉट स्प्रिंग्स में भी ये अपने आप को सर्वाइव कर लेता है। सो ये एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल था, आप चाहें तो नोट भी कर लीजिए, थर्मस एक्वेटिकस। ओके, चलिए हम नेक्स्ट पढ़ते हैं। They, they also live in, ये तो हमने पढ़ लिया। Many of life in our on the other forms of parasites, मतलब कि ये कुछ पैरासाइट्स के फॉर्म्स में भी होते हैं। ठीक है, यही डिफरेंस ऑफ शेप दी गई जो कि मैंने अभी बताया। चलिए आगे पढ़ते हैं। Though the bacteria structure is very simple, अभी देखा था आपने कि उनका जो स्ट्रक्चर था वो काफ़ी सिंपल था बस, बट अगर उनकी डाइवर्सिटी, उनकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी की बात की जाए तो वो काफ़ी डाइवर्स इन नेचर होते हैं। ओके, अगर हम उनका कंपैरिजन अदर ऑर्गेनिज्म से करें, ठीक है। सम बैक्टीरिया आर ऑटोट्रॉफिक, कुछ तो ऑटोट्रॉफिक होते हैं, कुछ हेटरोट्रॉफिक भी होते हैं, और कुछ फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं on the basis of their some characters के बेस पे, और कुछ कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं। ओके, The vast majority of bacteria are heterotrophs. लेकिन बात की जाए बहुत ज़्यादा किसकी वैरायटी या वास्ट मेजोरिटी में कौन है, ये बेसिकली हेटेरोट्रॉफ्स है। Means they depend on other organisms और on dead organic matter for food. Means they can't prepare the food by own self, but they are depend others. Okay, they are depend on the others. Let's move on next topic, archaebacteria. So archaebacteria basically क्या होते हैं? These bacteria are special since they live in some of most harsh habitats such as extreme salty areas. जो एक्सट्रीम साल्टी एरियाज में रहते हैं उन्हें हेलोफिल्स बोलते हैं, हॉट स्प्रिंग्स में रहते हैं उन्हें थर्मोसिडोफिल्स बोलते हैं। And in having different cell wall structure and this feature is responsible for their survival in extreme condition. Means ये एक्सट्रीम कंडीशन किस बेस पे रह सकते हैं? बिकॉज इनकी सेल वॉल में थोड़ा सेल वॉल इन स्ट्रक्चर थोड़ा डिफरेंट होता है, उसके बेस पे ये एक्सट्रीम कंडीशंस में भी सर्वाइव कर सकते हैं। यहाँ पे ये मिथोजेंस है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछा भी गया है प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में। सो अब ज़रा इसको ज़रा ध्यान में रख के पढ़िए, इंपॉर्टेंट है। मिथोजेंस आर ये डिफरेंट टाइप्स के बैक्टीरिया होते हैं जो कि र्यूमन ऑफ कैटल्स में मेनली प्रेजेंट होते हैं। ओके, और ये आपको पता ही होगा, ये बेसिकली प्रोडक्शन ऑफ मीथेन ये बायोगैस में भी इम्पॉर्टेंट फंक्शन प्ले करते हैं। Okay, from the dung of these animals. चलिए हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, eubacteria. So eubacteria basically different types of eubacteria और ट्रू बैक्टीरिया। हम you bacteria को ट्रू बैक्टीरिया भी कहते हैं। Okay, they are characterized by the presence of rigid cell wall and if motile a flagellum is also present. Means ये जो बैक्टीरिया यू बैक्टीरिया इसको ट्रू बैक्टीरिया बोला जाता है। और इसका इस they have basically a rigid cell wall तो होती है, और अगर फ्लैजिलम भी प्रेजेंट है तो हम उसे मोटाइल कहते हैं। Okay, the cyanobacteria is also referred as blue green algae. आपको पता ही होगा साइनोबैक्टीरिया को हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं। और इसमें बेसिकली क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है टू ग्रीन प्लांट्स, सिमिलर जो कि सिमिलर है ग्रीन प्लांट्स की तरह ही। एंड आर फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स, और ये bacteria photosynthetic autotrophic in nature होते हैं। Okay, the cyanobacteria are unicellular, colonial and filamentous. मतलब कि ये जो साइनोबैक्टीरिया है वो किस कैसा है नेचर में, यूनिसेलुलर है। ओके, ये आप ज़रा इम्पॉर्टेंट है, साइनोबैक्टीरिया यूनिसेलुलर होते हैं ना कि मल्टी सेलुलर, ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। सो फिलामेंटस, फ्रेश वाटर और मेराइन और terrestrial algae. The colonies are generally surrounded by a gelatinous sheath. तो इनकी जो कॉलोनीज होती हैं वो किससे सराउंड होती है, एक जिलेटिनस शीथ पे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये जो कॉलोनीज है ये किससे सराउंड हो रही है, म्यूसिलेजिनस शीथ से। Okay, they often form blooms in polluted water bodies. ये मतलब कि ब्लूम भी फॉर्म करते हैं। And some of these fix nitrogen also in atmosphere. Okay, with the specialized cell called heterocyst.
तो ये कुछ होते हैं बेसिकली नाइट्रोजन को फिक्सेशन करने में भी हेल्प करते हैं। कुछ स्पेशलाइज सेल्स है, उन्हीं स्पेशलाइज सेल्स को बोलते हैं हीट्रोसिस्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फिगर में हीट्रोसिस्ट दिया गया है। ये ये बेसिकली नाइट्रोजन को फिक्स करने में हेल्प करते हैं। एग्जाम्पल ले लें हम नॉस्टोक इन एनाबीना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ये भी आप ज़रा इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। फिर हम आते हैं कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया पे। Chemosynthetic autotrophic bacteria basically oxidise करते हैं वेरियस इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को, जैसे कि nitrates, nitrites and ammonia, and use the released energy for their ATP production को। ठीक है, ये ऑक्सीडाइज करते हैं नाइट्रेट्स या अमोनिया एक्सेट्रा को, और वही एट, क्या कहते हैं जो एनर्जी एनर्जी रिलीज्ड होती है उसको किसमें हेल्पफुल करते हैं अपने खुद के लिए एटीपी प्रोडक्शन प्रोड्यूस करने के लिए। ओके, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। So they play a great role in recycling nutrients like nitrogen, phosphorus, iron and sulphur. मतलब ये रिसाइकलिंग न्यूट्रिएंट्स में भी हेल्पफुल करते हैं, nutrients like nitrogen, phosphorus and iron and sulphur. Okay, चलिए हम नेक्स्ट पढ़ते हैं heterotrophic bacteria. So heterotrophic bacteria एक ऐसा फॉर्म है बैक्टीरिया का जो कि काफ़ी अबंडेंट इन नेचर होता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। The majority are important decomposers, कुछ डिकम्पोजर्स होते हैं। Many of them have a significant impact on human affairs. They are very helpful in making curd, मतलब कि ये कर्ड मेकिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, और एंटीबायोटिक्स का प्रोडक्शन में भी, इवन फिक्सिंग नाइट्रोजन लेग्यूम्स में भी ये हेल्पफुल होते हैं, मेनली इन रूट्स पे। ठीक है, लेग हीमोग्लोबिन आपने नाम सुना ही होगा, वो इसी के बेस की वजह से होता है। So some are pathogens causing damage human beings, crops, farms and animals and pets. मतलब कुछ पैथोजेंस की तरह भी एक्ट करते हैं ये। Okay, chlorella, cholera, typhoid, tetanus, citrus canker are well known disease cause by different bacteria. मतलब कि ये जो डिसीज ऊपर दी गई हैं ये काफ़ी ज़्यादा पैथोजेनिक बैक्टीरिया की वजह से हैं। Okay, bacteria reproduce mainly by fission, sometimes under unfavourable conditions they produce spores. So आपको पता ही होगा बैक्टीरिया जो रिप्रोड्यूस करते हैं वो बेसिकली एक प्रोसेस है फिजन के बेस पर करते हैं, और अंडर सम अनफेवरेबल कंडीशंस पे ये फॉर्म भी, ये स्पोर्स भी प्रोड्यूस करते हैं। ओके, स्पोर्स भी फॉर्म्स कर सकते हैं, फॉर्म्स करते हैं। They also reproduce by uh, sort of sexual reproduction by adopting a primitive type of DNA transfer from one bacterium to another. मतलब एक प्रिमिटिव वे कह सकते हैं आप ये, अगर एक वन बैक्टीरिया दूसरे बैक्टीरिया को अगर डीएनए ट्रांसफ़र करता है तो इसको हम सेक्सुअल में रख सकते हैं। ओके, ये आता है माइको, नेक्स्ट आता है mycoplasma. So mycoplasma are basically smallest type of bacteria present on earth. Okay, और ये ऐसे बैक्टीरिया हैं जो कि विदाउट ऑक्सीजन भी सर्वाइव कर सकते हैं। My many mycoplasma are pathogenic in animals and plants. Okay, ये काफ़ी बहुत ज़्यादा पैथोजेनिक इन नेचर होते हैं प्लांट्स में भी और एनिमल्स में।
चलिए हम नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, kingdom Protista. So kingdom Protista basically, चलिए इसको नेक्स्ट उसमें कवर करते हैं, तो ही बहुत है किंगडम प्रोटिस्टा।